माइग्रेन के लिए मर्मा पॉइंट्स के द्वारा रिशुमुनियों को दी गए थी फिर रिशुमुनियों ने आगे पूरे समाज को यह मर्मा पॉइंट की विद्या सबको सिखाई तो हम करने जा रहे हैं पहला मर्मा पॉइंट स्थपनी मर्मा पॉइंट जैसे कि आपने देखा हमने किया अभी स्थपनी मर्मा पॉइंट जो आप कोई दिमाग को माइग्रेन को ठीक करता है तो इसमें करने की टेकनीक क्या है आपको अपना जो अंगूठा है वो आपके दोनों आइब्रोस के बीच की तरफ रखना है इस तरह से प्लेस करते हुए आप चार उंगलिया यहां पर भी रख सकते हैं यह सपोर्ट के लिए है और फिर अपने पॉइंट को प्रेस करना है यहां पर जिहान रखेंगे कि आपको जो अंगूठा है वो बार-बार उठेना मतलब आपके स्किन से दूर ना जाए आपको हैं और दिन में मतलब की पूरे दिन में छे घंटे की गैप में तीन बार करना है इसको तभी आपको इसका फाइदा मिलेगा ही मिलेगा अब चलते हैं दूसरा मर्मा पॉइंट के तरफ जिसका नाम है अपांग हमारा दूसरा मर्मा पॉइंट अपांग मर्मा पॉइंट जैसा कि आपने देखा दोर्न उंगलियों को आपकी जो आइब्रोस से बिलकु ले जाते हुए जो यहां पर आपको एक होल मतलब एक गढ़्धा दिखेगा वहां पर आपको प्लेस करना है और वहीं पर ही आपको प्रेस करते जाना है इस तरह से जैसे कि पहले टेकनीक में था कि इसको उंगलियों को नहीं उठाना है और आखे बंग करके पूरे ध्यान से अगर आप करें तो आपको बैनेफिट इसका ज़रूर मिलेगा यह अपने बच्चों को जिनकी माइन पावर तेज़ करनी है उनक अगर कोई क्लाइन आता है मुझे कहता है कि मुझे हैडेक है तो तुरंत अगर यह पॉइंट हम प्रेस करवाते है थपनी या पांग मरमा पॉइंट तो उससे कहा हुए उनको इंस्टेंट हैडेक में काफी रिलीफ मिलता है उनको तो अगर आप यह पूरे दिन में 6 गंट करते हैं तो आपको बेनेफिट मिलेगा ही मिलेगा और आपकी बुद्धी का और विकास होगा मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और यह जो हमारे मरमा पॉइंट से इसको डेली बेसिस पर अपनाईए धन्यवाद